Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं 40 Size Belt blouse की मैं कटिंग बताने जा रही हूँ। तो ये मेरा अस्तर वाला कपड़ा है। सबसे पहले अस्तर वाले कपड़े की लंबाई को हम नाप लेंगे। तो देखिए, इस साइड से मेरी लंबाई आ रही है थर्टी इंच और दूसरे वाले साइड से इसकी लंबाई आ रही है थर्टी थ्री इंच। तो जिधर से ज़्यादा लंबाई होता है उधर से हम कपड़े को फोल्ड करते हैं और ये फोल्ड हम अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग करते हैं। उसमें टू इंच इतना मार्जिन रखते हुए हम फोल्ड कर लेते हैं। तो जितना भी चेस्ट का चौड़ाई रहता है उसका चौथा भाग लेते हैं और टू इंच प्लस कर लेते हैं सिलाई के लिए। तो देखिए, इस तरीके से कपड़े को बराबर में मिलाते हुए हम फोल्ड कर लेंगे। तो फोर्टी का चौथा भाग आएगा टेन इंच और उसमें हम टू इंच जब हम प्लस करेंगे तो आएगा ट्वेल्व इंच। तो इस तरीके से बराबर में कपड़े को मिलाते हुए ट्वेल्व इंच इतनी चौड़ाई हम कर लेंगे। उसके बाद से हम उसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए, मैं बराबर में कपड़े को मैं मिला रही हूँ। थोड़ा सा और हम चौड़ाई बढ़ा लेंगे। ये बराबर हो गया है, ट्वेल्व इंच आ रहा है। अब इस तरह से हम कपड़े को बराबर कर लेंगे और नीचे से अगर आपका कपड़ा बड़ा या छोटा हो रहा है तो उसको बराबर कर लेना है। उसके बाद से देखिए, ऊपर से मैं ब्लाउज़ की लंबाई मैं ले रही हूँ फिफ्टीन पॉइंट फाइव इंच। तैयार मुझे चाहिए फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच, ठीक है। तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव इंच पर इस तरीके से निशान लगा लेना है और निशान को सीधा मिला लेंगे। ये निशान मिलाने के बाद देखिए, यहाँ से शोल्डर मैं रख रही हूँ फाइव पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से नेक का निशान मैं लगाऊंगी टू पॉइंट फाइव इंच पर। तो अभी मैं यहाँ शोल्डर का निशान लगा रही हूँ, फाइव पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ और यहाँ से नीचे के साइड आर्म होल का निशान मैं लगा रही हूँ सिक्स इंच पर, यानी कि आर्म होल की लंबाई में सिक्स इंच ले रही हूँ। निशान को सीधा मिला लेना है इस तरीके से और फिर यहाँ से चेस्ट का निशान लगाना है तो टेन इंच आएगा, फोर्टी का चौथा भाग और टू इंच उसमें मैं प्लस की हूँ सिलाई के लिए। तो इस तरीके से मैं दो निशान बना ली हूँ, एक निशान टेन इंच पर और एक निशान ट्वेल्व इंच पर। आर्म होल की गोलाई का निशान मैं वन पॉइंट फाइव इंच पर लगा रही हूँ, कॉर्नर में निशान लगा करके और फिर इस तरह से हम गोलाई का शेप देंगे। अच्छे से गोलाई का शेप देना है। उसके बाद से नीचे कमर का निशान लगाना है तो कमर है थर्टी फोर, उसका चौथा भाग आएगा एट पॉइंट फाइव इंच, उसमें वन इंच हम प्लस करेंगे टक्स के लिए और टू इंच प्लस करेंगे सिलाई के लिए। तो इस तरीके से मैं नीचे कमर का भी निशान लगा ली हूँ और निशान को सीधा मिला ली हूँ मैं दोनों निशानों को। अब इसके बाद से इसमें नेक का निशान लगाना है तो नेक की कटिंग मैं बाद में करूँगी, अभी मैं सिर्फ निशान लगा दे रही हूँ। टू पॉइंट फाइव इंच चौड़ाई मैं ले रही हूँ। अब इसी निशान पर कटिंग कर लेना है। तो नीचे से निशान पर कटिंग करते हुए और आर्म होल का भी कटिंग कर लेना है और फिर ऊपर का भी कटिंग कर लेना है।
तो देखिए इस तरीके से मैं ब्लाउज़ की बैक पार्ट की मैं कटिंग कर ली हूँ। अब इसमें फ्रंट पार्ट का निशान लगाना है। तो कपड़े को अच्छे से बराबर में हम मिला लेंगे और मिलाने के बाद लंबाई हमको वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। बैक पार्ट का जो लंबाई था उससे वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम फ्रंट पार्ट की लंबाई। तो यहाँ मैं लंबाई का निशान 16.5 इंच पर मैं लगा रही हूँ। नीचे से कपड़े को पहले बराबर मिला लेना है। उसके बाद से देखिए लंबाई 16.5 इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। तो दो तीन जगह निशान लगा करके सीधा मिला लेना है ऊपर के साइड से। और इसमें शोल्डर हम सेम रखेंगे और आर्म होल भी सेम रखेंगे, नेक की चौड़ाई भी सेम रखना है। तो 5.5 इंच में शोल्डर ली हूँ, आर्म होल की लंबाई मैं 6 इंच ली हूँ। निशान को सीधा मिलाना है। चेस्ट भी हम सेम रखेंगे, चेस्ट का चौथा भाग और 2 इंच सिलाई के लिए रख लेंगे। तो इस तरीके से इस निशान को भी हम सीधा मिला लेंगे। यहाँ आर्म होल की गोलाई का निशान 1 इंच पर लगाना है, ठीक है। फ्रंट पार्ट में हम हाफ इंच कम लेते हैं बैक पार्ट के अनुसार। तो यहाँ मैं आर्म होल की गोलाई का निशान मैं 1 इंच पर लगा रही हूँ। अच्छे से गोलाई का शेप देना है। उसके बाद से नीचे कमर का निशान लगाना है। तो सेम उसी तरह कमर का भी निशान लगाएंगे। कमर का चौथा भाग लेंगे और 2 इंच उसमें प्लस कर लेंगे सिलाई के लिए। तो इस तरीके से मैं सीधा निशान मिला ली हूँ। मार्जिन वाला भी निशान को सीधा मिला लेना है। अब इसमें मैं नेक का निशान लगाऊंगी। तो नेक की चौड़ाई मैं रख रही हूँ 2.5 इंच और नेक की लंबाई मैं रखी हूँ 6 इंच। नीचे से नेक की चौड़ाई मैं 3 इंच ले रही हूँ और इस तरह से बॉक्स तैयार कर लेना है और यहाँ से गोलाई का शेप देना है। फ्रंट पार्ट है इसीलिए मैं इसकी लंबाई 6 इंच रखी हूँ। अब देखिए इसमें बेल्ट का निशान लगाना है। तो सामने की साइड से 2.5 इंच का हम निशान लगा लेंगे और कमर के साइड से भी हम 2.5 इंच का निशान लगा लेंगे। दोनों निशानों को सीधा मिला लेना है। अब सीधा मिलाने के बाद देखिए सामने के साइड से 1.5 इंच ऊपर के साइड एक और हम निशान बनाएंगे और जो निशान मैं पहले बनाई थी उसका सेंटर लेना है, यानी कि सेंटर में एक निशान बना लेना है। उसके बाद से देखिए यहाँ से गोलाई का शेप देना है। तो यहाँ से हल्के हाथों से गोलाई का शेप दे देंगे इस तरीके से। देखिए तो ये बेल्ट का निशान बन गया है। इस निशान को डार्क कर लेना है। उसके बाद से देखिए जो ऊपर वाला मैं निशान लगाई हूँ उसी निशान पर से कटिंग करना है सामने के साइड से। अब इसमें मैं टक्स का निशान लगाऊंगी। तो उसके लिए देखिए 4 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ और यहाँ से ऊपर के साइड 2.5 इंच का निशान लगा लेना है। दोनों साइड हाफ हाफ इंच हम रखते हैं, फिर निशान को हम सीधा मिला लेंगे ऐसे। और दोनों साइड का जो मैं निशान लगाई हूँ उस निशान को इस तरीके से तिरछा में मिला लेना है। तो ये टक्स का निशान हो गया है।
टक्स वाले निशान को हम अच्छे से डार्क कर लेंगे। अब इसके बाद से देखिए सामने वाला निशान मैं बनाऊंगी। तो पहले सामने की साइड से हम हाफ इंच का पहले निशान लगाएंगे, ठीक है। चौड़ाई से पहले हमको हाफ इंच का निशान लगाना है, जो कि हुक पट्टी और आई पट्टी जब हम अटैच करते हैं उसमें चला जाता है। उसके लिए पहले हाफ इंच पर निशान लगा करके और इस तरीके से निशान को हम सीधा मिला लेंगे। ये निशान लगाने के बाद से मैं टक्स का निशान लगाना बताऊंगी, जो इस साइड से जो टक्स बनता है उसका निशान। तो इस तरीके से निशान को मैं डार्क कर लूँगी। और इसके बाद से देखिए ऊपर के साइड से मैं थ्री इंच का निशान लगाई हूँ और फिर चौड़ाई में मैं 2.5 इंच का मैं निशान लगा करके दोनों साइड हाफ इंच का निशान लगा करके मैं इस तरीके से मैं मिला ली हूँ। अब इसके बीच की दूरी को नाप लेना है और उतना ही दूरी हम बाकी दो टक्स में रखेंगे। तो इस तरीके से देखिए दोनों निशानों को मैं लगा ली हूँ। अब हम सेम इसी तरीके से निशान लगाएंगे। पहले निशान को हम अच्छे सेंटर में मिला लेंगे, उसके बाद से दोनों साइड हम हाफ हाफ इंच की दूरी लेकर के निशान को बना लेंगे। चौथे वाले टक्स में भी हम सेम इसी तरीके से कर लेंगे। दूरी सेम रखना है और फिर निशान को लगा लेना है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ मैं चारों टक्स का मैं निशान लगा ली हूँ। अब हम इसी निशान पर कटिंग कर लेंगे। शोल्डर को हाफ इंच हम डाउन कर लेंगे, देखिए यहाँ से, और नीचे से कपड़े को बराबर करते हुए हम कटिंग कर लेंगे साइड से भी, और फिर ऊपर का भी कटिंग करेंगे और इसमें बेल्ट की भी कटिंग करना है। तो देखिए यहाँ मैं नेक की कटिंग कर रही हूँ, शोल्डर को डाउन करते हुए आर्म होल की भी कटिंग कर लेना है। अब इसमें बेल्ट की कटिंग कर लेना है। तो ये बेल्ट की भी कटिंग हो गई है। अब ये ब्लाउज़ की फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है, बैक पार्ट ये है और ये फ्रंट पार्ट है, दोनों की कटिंग हो गई है। दोनों साइड में टक्स का मैं निशान बना ली हूँ। अब मेन कपड़े की कटिंग करना है। तो देखिए मेन कपड़े को सबसे पहले हम इस तरीके से खोलेंगे, अच्छे से प्रेस कर लेंगे पहले कपड़े को, फिर बराबर में मिलाते हुए हम इसको बिछाएंगे। तो देखिए इसमें दोनों साइड बॉर्डर दिया है, तो एक साइड वाला बॉर्डर ब्लाउज के बैक पार्ट में जाता है और दूसरे साइड वाला बॉर्डर स्लिप्स में रहता है। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इसके ऊपर अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे जो कटिंग हो गया है। अच्छे से बराबर में मिलाते हुए रखना है। बॉर्डर वाले साइड हम बैक पार्ट को रखेंगे और इसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट को रख लेंगे और थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेते हुए हम कटिंग करते हैं मेन कपड़े की। तो इस तरीके से देखिए अच्छे से सेट कर लेना है। बेल्ट आप चाहे तो बीच से भी निकाल सकते हैं या फिर नीचे के साइड से भी निकाल सकते हैं। यहाँ से भी हम बेल्ट की कटिंग कर सकते हैं। तो ये कटिंग का वीडियो हो गया है। स्टिचिंग का मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.